प्री मांसुन की बारिश में रविवार को रेलवे स्टीशन पर ग्रामेंट शेत्रों में किसानों के लिए आया खाद भीग गया दरसल एक रेक मालगाडी खाद भरकर नीमच पहुँची थी इस ग्रेट को स्टीशन पर उतार लिया गया मगर परिवहन ना होने के कारण खाद वही पड़ा रहा करीब 40 फीसेदी खाद बारिश के कारण भीग गया इन खाद के कटों को सुरक्षित रखने के लिए ना तो कोई पाल की व्यवस्था थी ना ही कोई अन्य इंतजाम किये हुए थे जिसके वजह से इसमें नमी पहुँचने की संभावना है आगामी दिनों में बोहनी खेतों में होना है साथी इसमें खाद का प्रयोग भी होगा ऐसे में खराब खाद के सानों तक पहुँचा तो उन्हें नुकसान जेलना पड़ेगा इतना ही नहीं इस खाद को बिक्री के लिए साकारी समीतीवी दुकानों पर पहुचाना था मगर परिवहन समय पर ना होने के कारण खाद वहीं भीग गया